मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज मैं लेके आई हूँ तीन डिफरेंट टाइप के checks का डिज़ाइन, जो कि ये एडवांस checks, ये नॉर्मल checks नहीं है। जी हाँ, सिर्फ नॉर्मल लाइन ले लेना है, राइट लेफ़्ट एंड सिर्फ बॉक्स बना देना है, ऐसा checks नहीं है। इसमें बहुत सारी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको बहुत ही इसको अट्रैक्टिव सा दिखाएगी। और ये डिज़ाइन है, आप अगर अपने क्लाइंट को लगाते हैं तो आपकी डिज़ाइन में एक अलग ही टाइप का, आप डिज़ाइन में अलग ही टाइप का उठाव देख पाएंगे। ये तीन checks ऐसे हैं जो आप अगर कहीं भी छोटी से छोटी जगह पे अगर बना देते हैं तो वो बहुत ही अट्रैक्टिव दिखने लग जाएगा। तो इसे आप भी सीखना चाहते होंगे और मैं भी आपको ये सिखाना चाहती हूँ। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और साथ में मैं आपको इसमें एक और टॉपिक बताने वाली हूँ जो कि है अपने क्लाइंट से advance लेने से releted, कि आपको अपने क्लाइंट से advance लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या लेना है तो कितना advance लेना है, और advance return करने पे आपको क्या चीज़ करनी है और किस सिचुएशन में आपको advance return करना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले अपन जो checks बना रहे हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। हम बहुत सारी डिज़ाइनें देखते हैं जिसमें हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कहाँ से शुरू हुई है। तो बस वैसे ही डिफरेंट डिफरेंट types के डिज़ाइन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपके लिए लेके आऊँ। उनमें से ये तीन डिज़ाइन ऐसी है जो थोड़ी डिफरेंट है। नॉर्मल checks आप इसे नहीं कह सकते हो। इसमें सबसे पहले आप स्ट्रेट लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे। वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन पे आपको काम करना है। इस तरह से ही आपको लाइन लेनी है जब तक आप कंफर्म नहीं हो जाते कि ये बनेगी कैसे या इसका आपको सही वे याद नहीं हो जाता, तब तक आपको सीधी और आड़ी लाइन पे ही काम करना है। एक लाइन सीधी एक लाइन आड़ी बनाने के बाद उसको क्रॉस करने वाली एक लाइन आप बनाएंगे जो कि इस तरह से बॉक्स में क्रॉस देगी। मतलब बॉक्स के कॉर्नर पे टच होते हुए लाइन निकलनी चाहिए। अगर ऐसे नहीं निकलेगी तो आपका ये checks का डिज़ाइन अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। Checks को मैंने अच्छे से क्रॉस किया है। हर बॉक्स में क्रॉस लाइन इक्वल दिखना चाहिए। जो साइड के कॉर्नर्स होते हैं उसमें भी आपको ध्यान रखना है। आपको ज़बरदस्ती लाइन को नहीं लेना है, एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को देखते हुए ही लाइन को लेके जाना है। आप देख सकते हैं सबसे ऊपर के कॉर्नर्स मैंने डायरेक्ट कॉर्नर पे टच नहीं किया है। लाइन मेरे को जिस डायरेक्शन में जाने का इंस्ट्रक्शन दे रही है मैं उसी डायरेक्शन में लाइन को लेके गई हूँ। ज़बरदस्ती आप लाइनों को नहीं झुकाएंगे, स्ट्रेट लाइन होना ज़रूरी है। आपने टर्न लिया है तो टर्न में भी लाइन स्ट्रेट होनी चाहिए। इसमें जहाँ जहाँ लाइनें चारों छः ही लाइनों में, सॉरी चार लाइनों ने जहाँ पे एक साथ क्रॉस किया है वहाँ पे आपको एक थिक पॉइंट दिख रहा है। आपका अगर checks का डिज़ाइन पतला बन गया है या बारीक बन गया है जिसमें आप फिल करने से डर रहे हैं तो आपको सिर्फ उन लाइनों को डार्क कर देना है। कौन सी लाइनों को? जहाँ पे आपको सारी लाइनें क्रॉस होती हुई दिख रही हैं।
अब आप अलग-अलग डायरेक्शन में डॉट लगा लेंगे, जैसे मैं लगा रही हूँ, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ऊपर नीचे दाएं बाएं, मतलब ऊपर नीचे और राइट लेफ्ट में मैंने डॉट लगाए हैं। और आप देख सकते हैं कोई भी डॉट का डिज़ाइन, डॉट का पॉइंट एक दूसरे से कनेक्ट नहीं हो रहा है। अगर ऊपर नीचे आपने लगाया है, सबसे फर्स्ट रो में फर्स्ट आप बॉक्स देख सकते हैं, उसमें मैंने ऊपर नीचे डॉट लगाया है, उसके जस्ट नीचे वाला जो डॉट का लाइन है वो मैंने राइट लेफ्ट में लगाया है। उसके जस्ट नीचे देखेंगे तो मैंने ऊपर नीचे लगाया है और फिर मैंने राइट और लेफ्ट पे लगाया है। वहीं आप फर्स्ट बॉक्स से सेकंड बॉक्स पे आते हैं तो आप देखेंगे कि मैंने उसमें भी राइट लेफ्ट पे ही डॉट लगाया है। इस तरह से डॉट लगाने से आपको ये क्लियर हो जाएगा कि कहीं भी डॉट आपस में टच नहीं हो रहे हैं। टच नहीं होने से मतलब क्या है मेरा, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। टच नहीं होने से मतलब है कि आप थर्ड बॉक्स देखिए, अगर वो मैंने ऊपर नीचे लगाया है तो उसके जस्ट नीचे वाला और आसपास वाला बॉक्स राइट लेफ्ट पे ही जा रहा है, उनमें से कोई भी बॉक्स ऊपर नीचे डॉट लगा हुआ आपको नहीं दिखेगा। अगर ऐसा केस होता है तो आपको पॉइंट लगाते से ही ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि पॉइंट दोनों आसपास आ रहे हैं, ठीक है। अगर एक बॉक्स पे राइट लेफ़्ट पे आपने लगाया है तो उसके आसपास के सारे बॉक्स ऊपर नीचे की तरफ डॉट लगता हुआ आपको दिखेगा। अगर ऐसा होता है तो आपकी कहीं ना कहीं मिस्टेक आपको दिख जाएगी और उस उसको आपको क्लियर करने में बहुत ही आसानी होगी, क्योंकि पॉइंट को हटाने में आप बहुत इजीली उसको हटा पाएंगे। पर अगर आप डायरेक्ट डार्क करने जाएंगे तो उसे हटाना बहुत मुश्किल होगा। इसलिए मैं जो स्टेप फॉलो करती हूँ, मैं वही स्टेप आपको बता रही हूँ, जिससे आप बिल्कुल भी तकलीफ़ में नहीं आएंगे। अगर बनने के बाद या डार्क होने के बाद आप उसे क्लियर करते हैं या फिर उसे हटाने की कोशिश करते हैं तो वो जगह ख़राब हो जाती है, जिससे आपका design बहुत ही अनफिनिश्ड लगता है, वो फिनिशिंग नहीं आ पाती जो आप दिखाना चाहते हैं।
सबसे पहला पॉइंट आता है कि हमें advance लेना है या नहीं। तो हमें advance लेना ज़रूरी है अगर आपको अपनी बुकिंग कंफर्म करनी है और आपको एक टेंशन से फ्री होना है कि ये बुकिंग मेरी है या नहीं, या ये बुकिंग मेरे लिए कंफर्म है या नहीं, तो उस उस केस में आपको advance लेना कंपलसरी है।
आप फाइनली इस डिज़ाइन को अगर देखेंगे तो आप ये चीज़ देख पाएंगे कि मेरे को बिगाड़ने की या किसी भी डॉट को हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ी।
advance लेने से आप कंफर्म हो जाएंगे कि ये बुकिंग कंफर्म है, क्योंकि अगर advance नहीं लेते तो एक टेंशन तो रहती है कि ये बुकिंग कंफर्म है भी या नहीं, क्योंकि बोलना ही एक नॉर्मल चीज़ नहीं होती है।
जहाँ से मैंने डॉट को हटाया है वहाँ आपने पॉइंट देख लिया है। इस तरह से अगर आप अगर इस जगह को डार्क कर देते तो वो पूरा पीला पीला आपको नज़र आता। ये मैंने हल्का सा जहाँ पास में लिया है, आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन के लेफ़्ट साइड पे पॉइंट हटे हुए दिख जाएंगे, जहाँ पे आपने हल्का सा जो अनफिनिश्ड सा काम आपको दिख जाएगा।
बहुत सी बार क्लाइंट अपने आपके पास आएंगे, सारी बातें करके चल जाएंगे, हर चीज़ फाइनल कर देंगे, हर डिटेल आपको दे देंगे, उनका घर, उनका एड्रेस, कहाँ वेन्यू है, अ, इसके साथ ही उनको design कैसी लगवानी है, कितनों की लगवानी है, किस टाइम पे लगवानी है, हर चीज़ कंफर्म हो जाएगी।
यहीं पे अगर आप सोचिए मैं ऐसा डार्क कर देती हूँ और उसके बाद मुझे समझ आता है कि मैंने डार्क कर दिया है और ये गलत है, तो उसको साफ़ करने में मुझे कितनी मेहनत लगने वाली है।
बट अगर उन्होंने advance नहीं दिया है तो वो किसी भी टाइम पे स्विच कर सकते हैं, किसी भी टाइम पे पलट सकते हैं।
और मेहनत तो ठीक है, वहाँ से लाइनें भी बिगड़ जाएगी और design भी फिनिशिंग से नहीं दिखेगी।
इसकी गारंटी आप भी नहीं ले सकते और वो क्लाइंट खुद भी नहीं ले सकते हैं।
I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी।
वो अगर बोलते हैं कि नहीं नहीं हमारी बुकिंग तो कंफर्म है, आप टेंशन मत लो, सब हो जाएगा, या आपको advance देने की कहाँ ज़रूरत है, हो ही जाएगा वो तो।
अगर आपको नहीं समझ आई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ आती है तो मैं रिपीट आपको ये वीडियो प्रोवाइड करा दूँगी।
तो इस केस में आप बिल्कुल यही समझिए कि वो बुकिंग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कन्फर्म है।
अब हम थोड़ा सा इस टॉपिक पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं जब तक मैं इसे फिल कर रही हूँ। जब हम बॉक्स की फिलिंग करते हैं तो हम बीच के बॉक्स को तो बहुत अच्छे से फिल कर देते हैं, पर जब बात आती है कॉर्नर के फिलिंग की या कॉर्नर के डिज़ाइन को फिल करने की तो हम उसे कट कर देते हैं। बहुत सी बार हम या तो उसे पूरा बना देते हैं या तो हम उसे बनाना ही नहीं चाहते, क्योंकि हम डरते हैं कि कहीं मेरी अच्छी डिज़ाइन बिगड़ ना जाए। तो देखिए मैंने साइड में कॉर्नर में भी बनाया है, पर थ्री फोर्थ अगर डिज़ाइन वो बन रही है तो आपको थ्री फोर्थ डिज़ाइन को बनाना है, ऐसा नहीं है कि थ्री फोर्थ पे उसे छोड़ देना है। अब आई नेक्स्ट डिज़ाइन जो कि बहुत ही बहुत ही अच्छी है और मेरी फेवरेट है, जिसके लिए हमें बनाना पड़ेगा वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन। याद रहे लाइन बिल्कुल लाइट होनी चाहिए, जो सिर्फ हमको दिखे, इनविजिबल सी लाइन, सिर्फ रेफरेंस लाइन ही हमें ड्रॉ करनी है। जहाँ लाइन क्रॉस कर रही है वहाँ हमें सर्कल बनाने हैं, बहुत छोटे छोटे से इक्वल साइज़ के, याद रहे इक्वल साइज़ के। अगर उनमें आपने चेंज किया तो आपकी डिज़ाइन बिगड़ जाएगी, इसलिए हमें ये नहीं करना है। ओके, तो मैंने सारे जहाँ जहाँ क्रॉस हो रहा था वहाँ बना लिया। और आपको नीचे से ऊपर की तरफ एक बार नीचे टच करेंगे, फिर ऊपर टच करेंगे, राइट। कैसे? नीचे टच किया, ऊपर टच किया, नीचे टच किया, ऊपर टच किया, नीचे से लेके ऊपर, ठीक है। अगर आपका एक सर्कल पे नीचे टच हो रहा है तो दूसरे पे आप जाते जाते ऊपर टच करेंगे, ठीक है। लाइक एस का डिज़ाइन आप कह सकते हैं, ठीक है। इस टाइप से आपको बनाना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। नीचे पॉइंट पे टच करने के बाद दूसरे राउंड में ऊपर पॉइंट पे टच करेंगे, सिंपल। जहाँ पे जगह खाली है वहाँ पे आपको टच करना है। आ, वैसे ही नीचे ऊपर नीचे ऊपर टच करते हुए जाना है। आप देख सकते हो ऊपर पॉइंट पे सर्कल के ऊपर और नीचे पॉइंट पे लाइन के पॉइंट को हमने टच किया था। तो अभी होगा राइट और लेफ्ट, आई साइड में एक साइड और दूसरे साइड ऐसे टच होगी। तो जहाँ लाइन नहीं है वहाँ से हम लेते हुए जाएंगे तो सब अपने आप टच हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं मैं कैसे बना रही हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल सिंपल है। नहीं समझ आ रहा रिपीट देख लो। मैंने पहले टच किया था जो सर्कल था उसका ऊपर पॉइंट और नीचे वाला पॉइंट, राइट। अब मुझे टच करना है राइट और लेफ्ट वाला पॉइंट, कौन सा सर्कल का राइट और लेफ्ट वाले पॉइंट को टच करना है। अगर मैं लाइन को ऊपर से स्टार्ट कर रही हूँ तो पहले होगा लेफ्ट में टच होगा, फिर होगा राइट में, ठीक है। इस तरह से आप उसे धीरे से समझेंगे तो वो हो जाएगा, समझ आ जाएगा, इजीली आ जाएगा। ओके, अब सिंपली लाइनों को उसके रेफरेंस लाइन आपको मिल गई है, उसके कॉर्नर को आपको वैसे ही बनाते जाना है और बॉक्स बन जाएगा। जैसे जैसे लाइनें एस में जा रही है ना, कर्व होती हुई, वैसे ही बनाना है। ऐसा नहीं है कि कर्व आ रहा है और आप स्ट्रेट बना रहे हैं, वो चीज़ पूरी बिगड़ जाएगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। कर्व है तो कर्व में ही आपको लाइन को ड्रॉ करना है। क्लियर है? अगर कर्व नहीं आएगा तो ये डिज़ाइन इतनी सुंदर नहीं लगेगी। तो डिज़ाइन को सुंदर दिखाना है ना, तो ऐसा तो बनाना पड़ेगा। तो ऐसा ही करना, बिल्कुल बहुत सुंदर बनेगा। आप भी कर सकते हैं, ठीक है, आप भी कर सकते हैं, अच्छे से बनेगा। पर उसके लिए क्या करना रहेगा, रेफरेंस लाइन के साथ चलना पड़ेगा और साथ ही एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि लाइन आप बना सकते हैं। लाइनों को बार-बार पीछे पीछे नहीं ले जाना है, आगे ही जाना है, ठीक है, पीछे जाना अच्छी बात नहीं है। तो ये चीज़ तो होगी इस तरह से। चलिए तो हम थोड़ा सा और आगे थोड़ा एडवांस वाले टॉपिक पे आ जाते हैं, क्योंकि इसे अभी मैं करूँगी फील, तब तक मैं उस टॉपिक पे बात कर लेती हूँ। एडवांस कितना लें, ये भी एक टॉपिक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बहुत आपका और एडवांस, आपका और मेरा एडवांस एक जैसा हो, या फिर आप जो एडवांस लेना चाहते हैं वो मैं जो बता रही हूँ वही आपको लेना है, या मैं जो लेती हूँ वही आपको लेना है। एडवांस मैटर करता है आप कितने की मेहंदी लगा रहे हैं, कितने रुपए की मेहंदी लगा रहे हैं। तो अगर आप तीन हज़ार की मेहंदी लगा रहे हैं तो आपको हज़ार रुपये एडवांस रखाने हैं, राइट। हज़ार रुपये एडवांस आपको लेने हैं। अगर आप साइडर्स के लिए बात कर रहे हैं तो साइडर्स के लिए आप एडवांस नहीं भी लेंगे तो चलेगा, पर आपको ब्राइडल के लिए और बेबी शावर का कोशिश करना है कि अगर आपकी पंद्रह सौ से ऊपर की बुकिंग है कोई, तो आपको एडवांस लेके रखना है, लाइक फाइव हंड्रेड या वन थाउजेंड, ठीक है। हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ से ऊपर की है तो पाँच सौ रुपये और तीन हज़ार तक है तो हज़ार रुपये, इतना आपको एडवांस लेना है। अगर आप नहीं लेते हैं तो आपको ही दिक्कत होगी। एडवांस लेने का मतलब क्या होता है, बहुत सी बार जब अगर सामने वाला बुकिंग कैंसिल कर देता है तो जिसके लिए आपने बुकिंग फ़ाइनल करी हुई है उसकी वजह से उसी डेट पे आपके पास अगर दूसरी बुकिंग आते है तो आप उसके भरोसे वो बुकिंग नहीं लेते, राइट। अगर मेरे, मैंने आपको एडवांस दिया है लाइक ट्वेंटी फाइव जनवरी के लिए, तो अगर उस डेट की कोई दूसरी बुकिंग आपके पास आएगी तो क्या आप लेंगे? आप यही बोलेंगे ना कि मेरे पास बुकिंग है। तो हो सकता है आपने तीन हज़ार की बुकिंग ले रखी है पर दूसरी जो बुकिंग आ रही है वो आपके पास पाँच हज़ार की आ रही है, पर आपने तीन हज़ार की वजह से आपने पाँच हज़ार की बुकिंग छोड़ी है ना।
तो वो advance आपको रखा हुआ है, अगर सामने वाला कैंसिल करता भी है तो एटलीस्ट आपके पास advance तो है। एटलीस्ट ये तो हुआ कि चलो कोई बात नहीं, बैठे बैठे पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये आ गए, ठीक है। अपने मन को बनाने के लिए ये बात ही रखनी पड़ती है। मानती हूँ थोड़ा बुरा लगता है बुकिंग कैंसिल होने पर, पर एक advance रहता है तो उतना बुरा नहीं लगता। और सामने वाले को भी ये बात रहती है, यार हमने advance दिया था वहाँ पे, उसने advance return नहीं दिया, तो ऐसा करते नहीं दे रही है वो advance तो लगवा ही लेते हैं, ऐसा भी हो जाता है ना। तो उस केस में सामने वाला क्या पॉइंट रखता है, चलो ऐसा करते हैं, आप advance return नहीं कर रहे हो तो आप ब्राइडल की जगह आप मेरे फलाने की मेहंदी लगा दो, बुआ जी, चाची जी, बड़े अम्मी, है ना, ताऊ जी, ताई जी, इनकी लगा दो। तो आपको स्ट्रिक्टली कर कहना है नो, स्ट्रिक्टली नो कह के आप उस पॉइंट को वहाँ पे ख़त्म कर देंगे। क्यों? आपने advance किसके लिए लिया था? ब्राइडल मेहंदी के लिए। किसके लिए लिया था? ब्राइडल मेहंदी के लिए। तो आप पाँच सौ, हज़ार, ग्यारह सौ रुपये वाली मेहंदी क्यों लगाएंगे? वहीं पे बात ख़त्म हो जाती है, ठीक है। मैंने advance किसके लिए लिया था? ब्राइड के लिए लिया था। I am so sorry aunty, मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैंने advance ब्राइड के लिए लिया था। मैंने स्पेशली आपको बोला था मैं ब्राइड के लिए advance ले रही हूँ या ब्राइड की बुकिंग कंफर्म कराने के लिए आप वन थाउजेंड रुपीज़ advance कर दीजिए। क्लियर है? ये बहुत ज़रूरी है। आजकल advance अगर आप नहीं लेते हैं तो क्या चीज़ हो जाती है, सामने वाला आएगा आपको सिंपली एक चीज़ बोलेगा, मेरी बुआ सास ने या मेरी सास ने मेरे लिए बुकिंग कर दी है कहीं और, तो प्लीज़ दीदी आप ये बुकिंग कैंसिल कर दीजिए ना। अगर advance नहीं रखा है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आप कुछ नहीं बोल पाएंगे इस केस में। मैं भी नहीं बोल पाती हूँ ना कोई और आर्टिस्ट ये चीज़ बोल पाते हैं कि वाह ठीक है कोई बात नहीं, नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि वो रिलेटिव की बात कर रही है और उनको हम कुछ नहीं कह सकते। कस्टमर भगवान का रूप होता है, राइट? तो ये चीज़ नहीं पॉसिबल है, इसलिए एटलीस्ट आप अपने लिए, अपनी सेफ्टी के लिए advance रखवाएंगे तो ये सीन आपको नहीं फेस करना पड़ेगा। बहुत अच्छे से इसे फिल करना है, जैसे बॉक्स मैंने बना रखे हैं सेम वैसे ही आराम से बॉर्डर लेने के बाद हल्के से प्रेशर को आपको हाथ पे रखना है, मतलब कोन पे आपको हल्का सा प्रेशर रखना है। बॉर्डर लेने के बाद बहुत आराम से उसे फिल करना है। याद रहे वो बिल्कुल अनइवन नहीं लगना चाहिए। बॉक्स में जो फिलिंग की है वो इवन होनी चाहिए, बराबर जहाँ जितनी आप कर रहे हैं एक बॉक्स में वैसी ही सारे बॉक्स में होनी चाहिए। और सल टाइप्स मतलब बहुत जिगजैग जिगजैग ऐसे दिखना नहीं चाहिए, लाइनें बहुत ऐसी आपने बना रखी है ऐसा ना दिखे, बहुत ऐसे मिक्स हो जाए सब कुछ, बहुत प्लेन सा ऐसा डिज़ाइन दिखना चाहिए, ठीक है। और जो सर्कल हमने बनाए थे उसमें हम लगा देंगे बहुत ही आराम से डॉट प्रेशर के साथ। आपको उसमें भरना नहीं है, डॉट लगाना है, थोड़ी मेहंदी निकाल के डॉट लगाना है सिंपली जैसे मैंने लगाया है। ओके, तो लग रही है ना सुंदर, मुझे भी बहुत सुंदर लग रही है। बस ऐसे ही आपकी भी डिज़ाइन दिखे, ये चीज़ का ध्यान रखना। तो चलिए हम दूसरी डिज़ाइन को भी स्टार्ट कर देते हैं। सेम वही तरीका हम वापस से फॉलो करेंगे जैसा हमने दूसरे में किया था। स्ट्रेट लाइन लेना है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस का यूज़ करना है, सर्कल बनाना है, इनविजिबल सी लाइनों को बनाना है जो कि सिर्फ आपको दिखे, ज़्यादा हाईलाइट ना हो, ठीक है। और सर्कल इवन बनाना है, सारे इक्वल सा दिखना चाहिए, अगर नहीं दिखेंगे तो वो चीज़ अच्छी नहीं लगेगी और अच्छी बनेगी भी नहीं। अब यहाँ पे चेंज होगा, जो कि होगा नीचे से नीचे पॉइंट को मिलाना, ऊपर से ऊपर के पॉइंट को मिलाना, ठीक है। आप देख सकते हैं कैसे मिला रही हूँ मैं। आ, आप ये समझ लीजिए कि कर्व आना बहुत ज़रूरी है, स्ट्रेट लाइन नहीं है, कर्व है, है ना, एक घुमाव है लाइन में। आप देख सकते हैं ऐसे ही घुमाव लेना है आपको। अगर आपको लगता है कि इस, ये घुमाव नहीं आ रहा है तो वो आपकी जो डिज़ाइन है वो सही नहीं बन पाएगी, ठीक है। ऊपर से ऊपर के पॉइंट को मिलाना है, नीचे से नीचे के पॉइंट को मिलाना है, सेम वही प्रोसेस को आपको फॉलो करते जाना है। अब जो हम सेकेंड पार्ट स्टार्ट करेंगे वो थोड़ा सा चेंज होगा। कैसे? वही जो नीचे अब ये साइड में कर लेंगे, ठीक है, जो हमने पहले किया था उसी चीज़ को हमने साइड में कर लिया। अच्छा, इसको हम कैसे समझेंगे कि ये सही है कि नहीं? तो एक जो लाइन है वो अपोजिट जाएगी और दूसरी जो लाइन है वो एक दूसरे को पीठ दिखाती हुई आपको दिखेगी, ठीक है। समझ पा रहे हो? नहीं समझ पा रहे हो? ये वापिस से समझो, सिंपल समझ लेते हैं, ज़्यादा डीप में नहीं जाते। ऊपर से ऊपर का पॉइंट मिलेगा, नीचे से नीचे का पॉइंट मिलेगा। अगर राइट साइड आप ले रहे हो तो राइट से राइट का पॉइंट मिलेगा, लेफ्ट से लेफ्ट का पॉइंट मिलेगा। क्लियर है? इतना तो हो सकता है, ठीक है।
आप सिर्फ पॉइंट कहाँ मैं सर्कल के पॉइंट पे कहाँ मैं टच कर रही हूँ वो चीज़ देखने की कोशिश करिए। अब आपको देना है शेडिंग, जो कि होगी स्ट्रोक शेडिंग। बिल्कुल स्ट्रोक शेडिंग के साथ ही आपको काम करना है। आप देख सकते हैं मैंने स्ट्रोक शेडिंग दी है। मैं एक बार और बना के बता देती हूँ कि आपको ये कैसे बनाना है। दो सर्कल है, उसके नीचे से नीचे आपको इसको मिलाना है और एक ऊपर से ऊपर आपको उधर लेके जाना है। कर्व आना ज़रूरी है, ऊपर ऐसे पीठ से पीठ मिलेगी, नीचे आपको इस तरह से दिखाना है, ठीक है। अभी भी नहीं समझ आया? आ गया यार, प्लीज़ यार ऐसे मत करो। <laughs> ठीक है, तो इधर भी मैं वापस से आपको बना के बता देती हूँ। एस साइज, एस का डिज़ाइन ड्रॉ कर रही हूँ, नीचे से ऊपर पॉइंट मिलाना है, ऊपर से नीचे मिलाना है, वही प्रोसेस आपको फॉलो करनी है, ठीक है। तो स्ट्रोक शेडिंग के साथ ये काम बहुत अच्छे से दिख पाएगा।
अब मैं आपको बता देती हूँ कि
कि एडवांस किस केस में आपको रिटर्न करना है और किस में नहीं। अगर बुकिंग सामने वाला कैंसिल करता है या सामने वाले की कोई दिक्कत आती है तो आपको advance return नहीं करना है। बुकिंग पोस्टपोन हो रही है तो आप एडवांस को पोस्टपोन कर सकते हैं, रिटर्न नहीं करेंगे। मतलब अगर बुकिंग वो कहता है कि अभी किसी कारण से हमारी बुकिंग कैंसिल हो रही है और वो अगली बार कभी होगी तो आप अमाउंट को पोस्टपोन करेंगे, ठीक है, ना कि उनको रिटर्न।
आज का मूल मंत्र।
बिना एडवांस लिए लड़का भी बुक नहीं होता है, लड़का लड़की बुक होने के लिए भी रोका किया जाता है, तो इसलिए आप भी एडवांस लेके ही अपनी बुकिंग फाइनल करें। जब मिले आपकी और मेरी वाइब, तब करना लाइक और सब्सक्राइब। Bye bye.